हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है सुरभि तिवारी और मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ Step Up Academy में। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ motion चैप्टर का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है uniform and non uniform motion. आखिर uniform non uniform motion होता क्या है, और अगर आप ये जानना चाहते हैं कि motion क्या है तो प्रीवियस वीडियो देख लीजिए। हमने CBSE NCERT को बहुत अच्छे से और बहुत ज़्यादा डिटेल में फॉलो किया हुआ है। चलिए, तो motion क्या है? जब भी कोई ऑब्जेक्ट अपनी पोजीशन चेंज करता है in a time with respect to reference point या फिर विद रिस्पेक्ट टू ऑब्जर्वर, हम उसे motion कहते हैं। अब motion बहुत सारे तरीके का हो सकता है। कुछ motion ऐसे होते हैं जिसमें speed हमेशा कांस्टेंट हो, ठीक है। कुछ motion ऐसे होते हैं जहां पर speed कांस्टेंट नहीं होती है, ठीक है, तो उसे हम कहते हैं non-uniform और uniform motion, ठीक है। अब motion का मतलब क्या है? Change in position of object. अब जब भी कोई ऑब्जेक्ट अपनी पोजीशन को चेंज करता है तो उसके साथ speed इंक्लूडेड होती है। अब जब हम speed को टाइम के रिस्पेक्ट में देखते हैं तो ये चीज़ आपके लिए क्या हो जाती है? Motion. अब motion दो तरीके का होता है, एक uniform motion और एक होता है non uniform motion. Uniform motion क्या है? जब भी कोई object equal interval of time में इक्वल डिस्टेंस को कवर करे तो हम उसे कहेंगे कि वो uniform speed में है, या फिर हम उसे कहेंगे कि वो uniform motion कर रहा है। जैसे सीलिंग फैन का घूमना, या फिर आप ये कह सकते हो पेंडुलम, ये भी एक uniform motion करती है। तो ये सारी चीज़ें uniform motion है। क्यों? क्योंकि फिक्स्ड इंटरवल ऑफ टाइम में फिक्स्ड डिस्टेंस को ये कवर कर रहे हैं, तो ये होता है uniform motion. तो if we are talking about the definition of uniform motion, then we need to write a body has a uniform motion if it travels equal distance in equal interval of time, no matter how small these time intervals may be. हो सकता है बहुत ही माइक्रो सेकेंड्स के आपके टाइम इंटरवल्स हो, लेकिन ये इंटरवल फिक्स तो है ना। हर टाइम पे अगर टू माइक्रो सेकेंड्स पर ही कोई चीज़ अपना इक्वल डिस्टेंस कवर कर रही है तो दैट मीन्स कि वो uniform motion कर रही है। अब uniform motion के केस में Velocity जो है ये हमेशा कैसी होगी? सेम होगी, कांस्टेंट होगी। It is said to move the, with constant velocity over the given period of time. मतलब Velocity कैसे कांस्टेंट है? Velocity का मतलब होता है Displacement अपॉन टाइम. Displacement क्या होती है? Distance with direction. जब भी कोई चीज़ किसी पर्टिकुलर डिस्टेंस को किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में किसी टाइम के रिस्पेक्ट में कवर करती है तो हम उसे कहते हैं वो Displacement है। और change in Displacement with respect to time is Velocity. तो जब हर चीज़ कांस्टेंट है तो Velocity भी क्या होगी? कांस्टेंट होगी। तो इस केस में Velocity will be constant.
The distance time graph और velocity time graph of the uniform motion will be straight line. जब भी आप किसी uniform motion की बात करते हैं तो इसका अगर आप ग्राफ ड्रॉ करेंगे, मतलब कि अगर मैंने एक एक्सेस पर डिस्टेंस और टाइम लिया हुआ है, डिस्टेंस और टाइम का जो भी ग्राफ होगा वो भी आपको कैसा मिलेगा, स्ट्रेट लाइन मिलेगा। अब आप अगर uniform motion में हैं और Velocity टाइम का अगर आप ग्राफ बना रहे हैं तो वो भी आपको एक स्ट्रेट लाइन motion ही मिलेगा, कुछ इस तरह से। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं कुछ एग्जाम्पल्स। तो जैसे मैंने अभी आपसे कहा कि distance time graph for uniform motion is always a straight line, the graph have a constant positive slope. अब एक छोटी सी बात रह गई थी कि जो ग्राफ है इसके स्लोप को हम पॉजिटिव स्लोप कहते हैं। अब हम आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट, अ, पॉइंट पर, जो कि मैं अभी आपसे डिस्कस कर रही थी, एग्जाम्पल्स ऑफ uniform motion. अब uniform motion के एग्जाम्पल क्या है? If the speed of a car is 10 metre per second, it means that car travels 10 metre in 1 second. The speed is constant every second. मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि अगर किसी कार की speed 10 मीटर पर सेकेंड है तो इसका मतलब हर 10 मीटर को वो एक सेकेंड में कवर करेगी, और अगर हर 10 मीटर एक एक सेकेंड में कवर कर रही है तो ये uniform motion में है। जैसे पहले सेकेंड में 10 मीटर, दूसरे सेकेंड में 20 मीटर, तीसरे सेकेंड में 30 मीटर, इस तरह से अगर कार आगे बढ़ रही है दैट मीन्स कि वो uniform motion है। uniform motion का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है movement of blades of a ceiling fan. Ceiling fan के जो ब्लेड्स हैं जब ये मूव करती हैं तो uniform motion कहती है। आपकी CBSE के एग्जाम, क्लास टेंथ के एग्जाम में ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि अगर एक फ़ैन रोटेट कर रहा है तो उसका ब्लेड किस तरीके का motion कर रहा है और क्यों, वाई। तो इस वाई का आंसर आप किस तरह से देंगे, क्योंकि सीलिंग फैन एक रोटेशनल motion कर रहा है, एक सर्कल को कवर कर रहा है और सर्कल का रेडियस हमेशा कांस्टेंट होगा। तो अगर ये रेडियस कांस्टेंट है तो ऑब्वियस सी बात है कि जब, अ, ब्लेड्स घूमेंगी तो एक पर्टिकुलर सरकमफेरेंस को ही कवर करेंगी, और इसका मतलब इस केस में टाइम और डिस्टेंस दोनों सेम है। इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस कवर हो रहा है, इसलिए यहाँ पर जो सीलिंग फैन है उसकी ब्लेड्स uniform motion कर रही हैं। तो आपको इसका आंसर देना है, अगर आप चाहते हैं तो इसका बढ़िया सा एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको अपने पास सेव करके। अब ये तो हो गया uniform motion. नेक्स्ट क्या पढ़ना है, non-uniform motion. अब नॉन यूनिफॉर्म ऑब्वियस सी बात है, यूनिफॉर्म का उल्टा ही होगा। जब आप एक फिक्स टाइम इंटरवल में अलग-अलग डिस्टेंस को कवर कर रहे होते हैं तो आप non-uniform motion कर रहे होते हैं। जैसे कि अगर एक स्मूथ रोड है तो एक गाड़ी, अ, 2 किलोमीटर पर आवर की speed से चल रही है, लेकिन फिर ट्रैफिक आ जाता है तो उसकी speed 3 किलोमीटर पर आवर हो जाती है, फिर थोड़ी देर बाद, अ, 6 किलोमीटर, फिर कभी 1 किलोमीटर। तो this is non uniform motion. जब अलग-अलग डिस्टेंस को एक फिक्स टाइम इंटरवल में कवर किया जा रहा है तो वो एक non-uniform motion है। ओके, तो ये आप डेफिनेशन लिख सकते हैं कि a body is said to perform non uniform motion if it travels unequal distance in equal interval of time. दो ही बातें याद रखनी है, unequal distance and equal interval of time.
क्योंकि भाई देखो टाइम तो फिक्स ही रहता है ना, टाइम को आप कैसे हटाओगे, टाइम तो एक फिक्स ड्यूरेशन में चलता रहता है। आप उस फिक्स ड्यूरेशन में कैसे अपने डिस्टेंस को मैच कर रहे हो वो डिपेंड करता है कि आपको यूनिफॉर्म बनाएगा या non-uniform बनाएगा। अब जैसे हमने अभी देखा कि यूनिफॉर्म के केस में आपको डिस्टेंस टाइम ग्राफ कैसे मिलता है, अ स्ट्रेट लाइन। लेकिन जब हम बात करते हैं non-uniform की तो उस केस में आपको जो ग्राफ मिलेगा वो या तो कर्व्ड लाइन मिलेगा, जिगजैग मिल सकता है, मतलब कि आपको एक स्ट्रेट लाइन ना मिल करके कुछ एक अलग सा ग्राफ मिलेगा। कैसा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। ठीक है, so this is the figure for non-uniform motion. Now if we are talking about the examples of non of uniform लिखा हुआ है बच्चों, ये गलती से, ये एक्चुअल में है नॉन। तो non-uniform motion के केस में हमें क्या मिलेगा, if a car covers 10 metre in first 2 second and 15 metre in next 2 second, then it is said to be in non-uniform motion. या फिर the motion of a train, train जो मोशन करती है वो कैसा है, एक non-uniform motion है, क्योंकि फिक्स टाइम में उसका जो डिस्टेंस कवर करने का तरीका है वो अलग-अलग हो सकता है, बिकॉज वो डिपेंड करता है, उसे बहुत सारे स्टेशन पे रुकना है, कहीं ज़्यादा होल्ड कहीं ज़्यादा हॉल्ट करना है, कहीं पर तेज़ चलना है, तो इस वजह से ट्रेन का जो मोशन होता है वो non-uniform motion होता है। तो यहाँ पर हमने अभी समझा कि क्या होता है uniform and non-uniform motion. इसके पहले वाले वीडियो में हमने स्पीड Velocity को समझ लिया, एवरेज Velocity क्या है, लेकिन अब चलते हैं चेंज इन Velocity पर, दैट मीन्स एक्सेलरेशन पर। तो नेक्स्ट वीडियो को देखने के लिए ज़रूर देखिएगा, जिसमें मैं बताने वाली हूँ आपको एक्सेलरेशन क्या होता है। और सारे वीडियोस को टाइम पर देखने के लिए अभी सब्सक्राइब करें, कोई डाउट है तो कमेंट करें, और अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।